आज का मैथमेटिक्स और बेसिक रीजनिंग का paper देखते हैं। यहाँ पर जो सबसे पहला क्वेश्चन मैं लूँगा what is the distance travelled by the tip of the minute hand of a wall clock in two days if the length of the minute hand is seven centimetre आपको बताना है, आपके पास एक वॉल क्लॉक है, एक घड़ी दी गई है और घड़ी का जो मिनट हैंड है वो दिया गया है तो मिनट हैंड इस तरह से होता है। आपको बताना है ये जो मिनट हैंड का टिप है यानी ये वाला जो पॉइंट है, ये कितना डिस्टेंस जो है दो दिन में कवर करेगा। दोस्तों, जब हम सर्कल का ये वाला जो हिस्सा देखते हैं, ये बाउंड्री देखते हैं तो इसको सर्कल में हम क्या कहेंगे? सरकमफ्रेंस कहेंगे। तो यहाँ पर हमें क्या देखना होगा कि ये कितनी कितना सरकमफ्रेंस जो है कवर करता है। तो इस तरह हमें यहाँ पर फार्मूला जो है वो सरकमफ्रेंस की लगानी होगी। दोस्तों, यहाँ पर जब हम फार्मूला लगाते हैं तो सरकमफ्रेंस का फार्मूला ढूँढने के लिए आपको सबसे पहले सर्कल की रेडियस चाहिए। तो यहाँ पर जो सर्कल की रेडियस है वो मिनट हैंड का लेंथ बनती है that is seven that means R यहाँ पर हमारा सेवन बन जाता है। और इसके बाद हम क्या करेंगे? सरकमफ्रेंस के लिए आपको पता होनी चाहिए फार्मूला। तो सरकमफ्रेंस की जो फार्मूला है वो मैंने आपको मॉर्निंग में ही बताई थी कि याद रखिएगा वो कितनी है, वो है टू पाई आर. तो इस फार्मूला से हम इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर ट्वाइस पाई की वैल्यू मैंने सुबह भी बताई थी ट्वेंटी टू बाई सेवन है और आर कितनी है, आर है length of the minute hand that is the radius that is again seven. तो सेवन और सेवन यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर जो ये मिनट हैंड है ये 44 सेंटी 44 सेंटीमीटर्स एक चक्कर में कंप्लीट करेगा। तो यहाँ पर एक चक्कर में ये कितना करेगा कंप्लीट, तो एक चक्कर में ये 44 सेंटीमीटर्स कंप्लीट करेगा। इसके तो एक चक्कर जो मिनट हैंड का होता है वो एक घंटे का बनता है। तो इसी तरह हमें दो दो दिन का देखना है, हमें टू डेज़ का देखना है। तो टू डेज़ के लिए हमारे पास कितने घंटे बनेंगे, तो वो हमारे पास बनेंगे फोर्टी एट घंटे। यानी हमें क्या करना होगा, हमें इस 48 को मल्टीपल करना होगा 44। तो जब हम 44 से इसको मल्टीपल करते हैं तो 48 यानी टू डेज़ के अड़तालीस घंटे और इस मिनट हैंड ने एक घंटे में कितना निकाला वो हो गया 44 सेंटीमीटर। तो जब आप इन दोनों को आपस में मल्टीपल करेंगे तो वो कितना बनेगा, 211 सेंटीमीटर्स। तो आपका जो सी ऑप्शन है ये ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Sum of the ages of the father and the son is 68 after 8 years father will be thrice as old as son. The present age of Age in years of son is तो यहाँ पर फादर और उसके सन की एज दी गई है जिनका सम सिक्सटी एट है। एट ईयर्स के बाद जो है फादर की एज थ्री टाइम्स हो जाती है सन के तो हमें बताना है सन की प्रेजेंट एज क्या है। तो इसको हम कैसे करेंगे? तो सबसे पहले हम क्या लेंगे? हम यहाँ पर सन की एज लेंगे। फॉर एग्जांपल सन की एज एक्स हो जाती है तो फादर की एज हम कहाँ से निकालेंगे? हम सम से फादर की एज निकालेंगे। तो यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल जो फादर की एज है वो हम 68 माइनस एक्स लेंगे, क्योंकि दोनों का जो सम है वो 68 है तो फादर की एज को हम सम में से माइनस सम में से माइनस करेंगे तो वो फादर की एज बन जाएगी। तो फिर यहाँ उसके बाद क्या कहा गया है कि एट एट ईयर्स के बाद जब दोनों को एट ईयर्स चढ़ेंगे तो फादर की जो एज है वो कितनी बनेगी? थ्री टाइम्स। तो यहाँ पर जब हम एट ईयर्स की बात करते हैं तो एट ईयर्स के बाद सन की जो एज है वो एट एक्स प्लस एट बन जाएगी। और जो फादर है, फादर की जो एज है वो sixty eight minus x plus eight बन जाएगी। यानी फादर की जो एज है वो सेवेंटी सिक्स माइनस एक्स बन जाएगी। तो उसके हिसाब से अगर हम आगे इसको सॉल्व तो यहाँ पर जब क्वेश्चन बोलता है कि आठ सालों के बाद जो फादर की एज है वो सन की एज से थ्री टाइम्स हो जाएगी, यानी ये जो सेवेंटी सिक्स माइनस एक्स है ये कितना हो जाएगी, जो सन की जो एज है, सन की एज कितनी है एक्स प्लस एट, इसका थ्री टाइम्स हमें करना है, तो three times x plus eight हो जाएगी। तो तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर जो आ, एज आगे बनेगी वो है सेवेंटी सिक्स माइनस एक्स ऑफ़ करेंगे तो यहाँ पर इसको, इस वाले पोर्शन को आप जब सॉल्व करेंगे तो ये इस तरह से आएगा three x plus twenty eight. और उसके बाद जब आप इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो आगे हम इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये हमारा four seventy six minus x जो है ये हमारा बन जाएगा थ्री एक्स प्लस ट्वेंटी फोर, इस तरह से ये आ जाएगा। फिर जब हम इसको ट्रांसपोज करेंगे तो हमारा जो लास्ट में जो ट्रांसपोज करने के बाद हमारा आएगा, ये x को हम ट्रांसपोज करेंगे इधर तो ये थ्री एक्स प्लस एक्स हो जाएगा, तो यानी ये फोर एक्स बन जाएगा। और इस ट्वेंटी फोर को हम इधर ट्रांसपोज करेंगे क्योंकि ये यहाँ प्लस है तो यहाँ पर ये माइनस हो जाएगा। तो जब हम 76 में से 24 निकालते हैं तो ये हमारा 52 बन जाएगा। और फिर जब हम x की वैल्यू निकालते हैं तो x की जो वैल्यू है ये यहाँ पर 4 इधर वापस ट्रांसपोज होगा तो ये यहाँ पर डिवाइड में 54 52 के आ जाएगा। और इसको जब आप रिड्यूस करेंगे तो लास्ट में जो x है वो यहाँ पर आपका 13 निकल कर आ जाएगा। तो इसका जो सही जो ऑप्शन है वो पार्ट डी यानी थर्टीन होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है what percentage of sixty is twelve आपको बताना है ट्वेल्व जो है वो सिक्सटी की कितनी परसेंट बन जाती है। तो इसको हमें सिंपली से परसेंटेज में कन्वर्ट करना होगा। तो परसेंटेज में हम कैसे कन्वर्ट करेंगे, हम देखेंगे ट्वेल्व इसको हम टोटल यानी सिक्सटी में से डिवाइड करेंगे और परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, हंड्रेड से इसको मल्टीपल करेंगे और इसके बाद हम इसको रिड्यूस करेंगे और यहाँ से भी हम इसको रिड्यूस करेंगे सिक्स वन ज़ा सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व और इन दोनों को जब हम मल्टीपल करेंगे ये हो गया टू इंटू टेन और ये ट्वेंटी हो जाता है। तो इसका जो सही आंसर बन जाएगा वो पार्ट सी यानी ट्वेंटी परसेंट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the smallest number that leaves remainder seven when divided by thirty five fifty six and ninety one. यहाँ पर आपको बताना है कौन सा ऐसा लीस्ट नंबर है इनमें से जो थर्टी फाइव से भी डिवाइड होगा, फिफ्टी सिक्स से भी और नाइन्टी वन से भी डिवाइड होगा और लास्ट में जो रिमाइंडर बचेगा वो सेवन बचना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम इन तीनों का जो है एल सी एम निकालेंगे। तो जब आप इन तीनों का एल सी एम निकालेंगे तो इनका एल सी एम निकालने पर जो रिज़ल्ट आता है इन तीनों का, यानी जो इन तीनों का एल सी एम बनता है वो बनता है थ्री सिक्स फोर ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ पर चूँकि रिमाइंडर जो सेवन बचता है that means यहाँ पर सेवन ऐड होगा, ठीक, रिमाइंडर वाला। तो इसका जो सही ऑप्शन इस तरह से बन जाएगा वो होगा पार्ट बी, यानी three six three three six four seven, जहाँ पर थ्री सिक्स फोर ज़ीरो इन तीनों से डिवाइड होगा और लास्ट में जो रिमाइंडर है वो सेवन बच जाएगा। ये वाला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें कहा गया है ए, ए और बी की एज जो है वो दी गई है। यहाँ पर कहा गया है कि जो ए की एज है वो बी की एज का बीस परसेंट है और तीस सालों के बाद ए की जो एज है वो बी की हाफ हो जाएगी, तो हमें प्रेजेंट एज का सम निकालना है। तो यहाँ पर आप सपोज करेंगे कि बी की एज जो है वो एक्स लेंगे और ए की जो एज है वो बी की, बी की एज का बीस परसेंट लेंगे। तो जब हम बी की एज का बीस परसेंट लेते हैं तो वो कितना बन जाता है, वो बन जाता है एक्स बाई फाइव। तो यहाँ पर हमारी जो प्रेजेंट एज आती है वो है बी की एक्स और एक्स की जो बी की एक्स होती है और ए की कितनी आई हमारे पास एक्स बाई फाइव। फिर तीस साल जब गुजरेंगे तो बी की जो एज है वो बन जाएगी एक्स प्लस थर्टी और ए की जो एज है वो बन जाएगी x by five plus thirty. और इसके बाद जब हम आगे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर कहा गया है कि तीस सालों के बाद ए की जो एज है वो हाफ हो जाएगी किसकी, बी की एज से। यानी यहाँ पर क्या कहा गया है कि एक्स बाई फाइव जो है X by five plus thirty, ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा हाफ। किसका हाफ? बी की एज का हाफ, यानी एक्स प्लस थर्टी जो है इसका हाफ हो जाएगा। तो जब आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर तो जब आप इस इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो लास्ट में जो आपका रिजल्ट है यानी एक्स जो है वो आएगा 150 बाई थ्री। तो यहाँ पर जब आप इसको रिड्यूस करेंगे तो इसका जो वैल्यू आएगा वो 50 आएगा, यानी ये जो x है यानी b की जो एज है वो आपके पास 50 आ जाएगी। तो जब आपके पास b की एज 50 आ जाती है तो हमारे पास क्या है, अब a की एज निकालनी है। तो a की एज हम कैसे निकालेंगे, हम 50 का बीस परसेंट निकालेंगे तो वो हमारे पास कितना आएगा। तो ऑब्वियस सी बात है जब हम इसका बीस परसेंट निकालते हैं किसका, बी की एज का, तो वो हमारे पास टू इंटू फाइव यानी टेन आ जाता है। तो इस तरह हमारे पास ए की एज जो है वो टेन आ जाती है और बी की एज जो है वो फिफ्टी आ जाती है, और दोनों का जब हम सम करते हैं तो यहाँ पर दोनों का सम जो है वो सिक्सटी आ जाता है। तो इस तरह यहाँ पर जो पार्ट बी है तो ये जो सिक्सटी वाला ऑप्शन है ये इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in a certain code if train is coded as P T C K J then platform is coded as. तो यहाँ पर जो है कोडिंग की गई है, तो जब हम कोडिंग का पैटर्न यहाँ पर देखते हैं, अगर आप देखोगे तो कोडिंग का पैटर्न जो है वो minus four plus two plus two plus two और माइनस फोर का पैटर्न बनता है। तो इस हिसाब से जब हम ये जो पैटर्न है फॉलो करते हैं, minus four plus two plus two plus two minus four का पैटर्न जब हम फॉलो करते हैं तो इस हिसाब से ये जो प्लेटफॉर्म है इसका जो कोड होगा वो पी के बाद हम अगर माइनस फोर करेंगे तो वो एल आता है, और इसी तरह अगर हम एल के बाद प्लस टू करते हैं तो वो एन आता है, और अगर हम ए के बाद प्लस टू करेंगे तो वो सी आएगा, और इसी तरह अगर हम टी के बाद प्लस टू करेंगे तो वो वी आता है। तो इसी तरह जब हम ये देखते हैं तो पार्ट ए जो है इसका सही आंसर बन जाएगा। तो बाकी जितने भी क्वेश्चन हैं वो तकरीबन जो कल का paper आया था उसी के जैसे हैं। जैसे यहाँ पर ये डायरेक्शन का क्वेश्चन है, बिल्कुल ये भी इजी है, तो आप इसको खुद से ट्राई भी कर सकते हैं। अगर हम इस क्वेश्चन को देखते हैं, ये जो डायग्राम वाला क्वेश्चन है तो इसको आप कैसे सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर जब आप कीनली इसको देखते हो तो यहाँ पर मैं आपको पहले बताऊंगा कि आप इस वाले जो फिगर है इस पे फोकस करेंगे। तो यहाँ पर जब हम एरो देखते हैं तो एरो पहले यहाँ बाहर की तरफ चला जाता है और उसके बाद ये जो सर्कल है, ये वाला सर्कल, ये नीचे आ जाता है और ये जो ऊपर वाला स्क्वायर जो है ये सर्कल के ऊपर चला जाता है। तो इस तरह यहाँ पर हम ये याद रखेंगे कि अंदर वाला जो एरो है ये बाहर की तरफ आता है, सर्कल जो है ये नीचे आ जाता है और इसके ऊपर ये छोटा वाला स्क्वायर चला जाएगा। तो इसी तरह जब हम इसको जब हम इसको सॉल्व करेंगे, यहाँ जो इसकी तरफ ये पेंडुलम है ये कहाँ आ जाएगा, ये नीचे आएगा यानी बाहर की तरफ ही आएगा। और उसके बाद ये जो ऊपर जो इसका हेक्सागन है तो इसके बाद हेक्सागन आ जाएगा और हेक्सागन के ऊपर फिर कौन सा चला जाएगा, ये जो ऊपर वाली ट्रायंगल है यानी नीचे वाली ट्रायंगल। तो इस तरह इसकी जो फिगर है वो बन जाएगी। तो यहाँ पर इसका जो पार्ट बी है वो सही हो जाएगा, पेंडुलम बाहर आ जाएगा, सर्कल नीचे आ जाएगा और ये जो ट्रायंगल है ये ऊपर चली जाएगी। ठीक इसका जो अपोजिट है यहाँ पर हो जाएगा। तो इसका पार्ट जो बी है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सीरीज का जो क्वेश्चन है यहाँ पर देखते हैं twenty one, sixty three, two fifty two and twelve sixty. इसके बाद आपको बताना है कि कौन सा नंबर आएगा। तो जब हम देखते हैं ये जो सारे नंबर्स हैं twenty one, sixty three, two fifty two और ट्वेल्व जो सिक्सटी है, ये सारे के सारे आते हैं मल्टीपल्स ऑफ ट्वेंटी वन। तो ये चारों के चारों मल्टीपल्स हैं ट्वेंटी वन के। तो हमें इनमें से देखना है कि इनमें से कौन सा है ट्वेंटी वन का मल्टीपल। तो जब हम पार्ट ए देखते हैं ये मल्टीपल नहीं होता है। इसी तरह जब हम पार्ट डी सी देखते हैं ये भी नहीं होता है। तो इसका जो मल्टीपल आ जाता है वो पार्ट बी आ जाता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा सेवन फाइव सिक्स ज़ीरो है। इसके बाद जो बाकी क्वेश्चंस हैं वो तकरीबन कल की ही तरह हैं जो हमने कल कराए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर हमें क्या बताया गया है, इस क्वेश्चन में हमें कहा गया है कि which letter represent the artists who are doctors as well as dancers but not scientists. आपको बताना है इनमें से कौन से आर्टिस्ट्स यानी ये वाले आर्टिस्ट्स हैं जो डॉक्टर्स भी हैं डांसर्स भी हैं लेकिन वो साइंटिस्ट्स नहीं है। तो इसके लिए हमें क्या देखना होगा, ये जो ऊपर वाली ये वाली ट्रायंगल का पोर्शन है, इस वाली ट्रायंगल का हिस्सा जो स्क्वायर में भी आता है और जो सर्कल में भी आता है लेकिन इस वाली ट्रायंगल में नहीं आता। तो क्लियरली जब हम यहाँ पर देखते हैं इस वाली ट्रायंगल यानी बड़ी वाली ट्रायंगल का ये जी ये स्क्वायर में भी आता है और सर्कल में भी आता है, और ये सी ये भी स्क्वायर में भी आता है और सर्कल में भी आता है, लेकिन इस वाली ये जो छोटी ट्रायंगल है यहाँ पर इसमें ये दोनों नहीं आते। तो इस तरह जो इसका सही ऑप्शन बन जाएगा वो जी और सी हो जाएगा, यानी पार्ट सी इसका सही आंसर बन जाएगा।
और नेक्स्ट जो ये वाला क्वेश्चन है, इसमें आपको बताना है कि इन फिगर्स में से डिफरेंट फिगर कौन सी थी जो इनमें से जो मिलती नहीं है, जिसका पैटर्न कुछ डिफरेंट सा बनता है। तो यहाँ पर जब आप इन फिगर्स को क्लियरली देखते हैं तो अगर हम यहाँ पर इस वाली फिगर में देखें तो यहाँ पर सर्कल के अंदर जो हैं ये दो फिगर्स टच करती हैं। इसी तरह जब हम आगे देखते हैं दूसरी वाली फिगर, इसमें भी सर्कल के अंदर दो फिगर्स टच करती हैं और उसके बाद ये वाला जो फिगर है यानी तीसरी फिगर, यहाँ पर स्क्वायर के अंदर दो फिगर जो हैं वो टच करती है। यहाँ पर स्क्वायर के अंदर ये जाती है, यहाँ पर सर्कल में, यहाँ पर भी सर्कल में, लेकिन तीसरी में स्क्वायर में ये फिगर्स अंदर जाती हैं और चौथे में जब हम देखते हैं तो सर्कल में ही जो है दो फिगर्स यहाँ पर अंदर जाती हैं। तो इस तरह जो इसके लिए जो डिफरेंट हो जाएगा, जो इनमें से नहीं मिलती है तो वो पार्ट सी हो जाएगी, क्योंकि इन तीनों में सर्कल के अंदर फिगर जाती हैं और यहाँ पर स्क्वायर में जाती हैं, तो पार्ट सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन ये वाला देखते हैं। यहाँ पर आपको बताना इनमें से कौन सी ऐसी फिगर है जो आपको बिल्कुल इनसे अलग नज़र आती है। तो जब हम इनको कीनली अच्छे से देखते हैं तो यहाँ पर जब हम आ, ये वाली फिगर को देखते हैं, ये वाला, तो यहाँ पर देखिए इसके जो हाथ बने हैं तो इसके हाथों में कलर जो है कलर किया गया है और जो बाकी जो फिगर्स हैं उनमें तकरीबन तकरीबन सारा सेम ही नज़र आता है, लेकिन यहाँ पर इस वाली फिगर में ये जो हाथ हैं इनमें ब्लैक कलर किया गया है, तो इसलिए यहाँ पर जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो सी इसका आंसर बन जाएगा।